जी सो असलाम अलेक्टम कैसे हैं आज हम देखेंगे जी के टीपी बुक्स पब्लीशिंग अनेल्सिज आवर्वियू या फिर बुक को लिस्ट करने का तरीका जो भी आप इसको बोल लें जिली जो आपको अच्छा लगता है तो आज हम करने लें नहीं आ रहे हैं जी जी आप की स्क्रीन नहीं आ रहे हैं स्क्रीन क्यों नहीं आ रहे हैं आफको पाश शेर नहीं हुई ने हो पिए फिलिक करें आप होनी चाहिए तो अब वी हम चलते हैं प्रक्कल May को कैसे हम ने बुक्स को पबलीश करना और तो आज यह सर्बसे पहले हम अपना एक store open करेंगे तो इदर मैं एक store open कर लेता हूँ और इसके अंदर आज हम book को list करेंगे कैसे हमने अपनी book को list करना है practically आज हम देखेंगे तो साबसे पहले थी हमने किया करना जैसे हमारी बुक्स रेडी हो जाती है पुब्लिश के लिए हमने उसकी सारी चीजें जो है ना वो कर्येट कर लेते हैं तो उसके बास सिंपली आपने इतर आजाना है और आपने कर्येट के उपर क्लिक कर देना तो जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने जो आना ये थ्री आफशन आएंगे जो में थ्री आफशन इसके अंदर होते हैं किंडल ए-बुक, पेपर बैक एड हाड कावर जिसके उपर हमने काम करना थे तो ये चीजें आपने अपने माइनड में रितनी हैं बाकी जो आना ये तो जडदे हम इसको मैंने थरे एक बुक भी जो है न ओपन कि हुई है तो पहले हम क्यांदर तक ई-बुक को फब्लिश कर लेते हैं कि इस पूप होगा पाला किन्डल एबुक का इस के इंदर हैं किस रसको जो आफ फिल्ड करना न YE present किसे क्वेल होगा को वाम से लेंग्वेज बूछेगा क्वाम ने लेंग्वेज इंग्वेज देश की कि हमारी book English के अंदर है. अगर कोई हमारी book का format और होता है या language मतलब कि और होती है, उसमें क्या करेंगे कि हम जो language होगी उसको select कर लेंगे easily. German, French, Spanish और जो भी है उसको हम select कर लेंगे. तो इसलिए हमने सबसे पहले करना होता है title, book का title, से जो मेरे बूक का नाम उता है उसको आमने इदर करना है तो आमने इदर जग निकाली है ना उसका हम आथить ने करें इसकी डिटाइल की डिटायइल को पक टाइल शीट है तो चेश को हम आप लेते हैं इंडू तो यह जी बूक की शीट है जिसको मैंने उपन कर लिए सबसे पहले हमारे पास आ जाता है बूक का में नेम जो आपकी बूक का टाइटल होता है वो आ जाता है इसका टाइटल है डूमेंट एकिंग क्योंकि यह हैकिंग की उपर बूक लिकी गई है तो इसलिए जो आ इसका फर्स्ट जो हैना वह न वैंडिवर्पमेंट हैकिंग तो इसको अम कॉप्टी कार लेंगे जह सारी चीजे पहले आपने फाइंड की होनी है तो यह सारी चीजे आपके पस होंगे तब यह अपनेुक्स को पूबलिश करना है, तो simply हम क्या करेंगे कि हम इदर आ जाएंगे, जैसे हम इदर आएंगे हम इसको पेस्ट कर देंगे, desem के बाद आ जाता है आपका साब टाइटल, तब टाइडल के अंदर क्या होता कि यह जरूरी नहीं होता कि आप इसको लगाएं या ना लगा तो इसलिए आप ने इसको लगा लेना यह बैस्ट होता है आपकी अट्रेक्शन के लिए क्योंकि आपकी बूग क्या जब आगे लाइव होती है तो लोग उसको सर्च करते हैं तो इसके अंदर में जो चीजें होती है ना वो मतलब सब्सक्राइड लगा डाल देते हैं उसके अंदर थोड़ा सा आप इंट्रोडेक्शन करवास किते हैं अपनी बुक के रिलेटेड जैसे यहां पर मैं ले आता हूं अपना दूसरा ऐसा करते हैं इनको डिलेट कर देते इसके तो नेक्स्ट आ जाता है जी हमारा इसका साब्टाइटल ठीक है जैसे यह संब्टाइटल है इसका कि मार्कीटिंग मत्या डालोजी एंड टूल्स एंड ग्रो टू सेट अप स्टार्ट अप ठीक है तो इसको हमने इदर से कॉपी का लेना कॉपी करने के बाद सिंपली हमने इदर आ जाना है और इस दोर पेस्ट का दें कि सिंपल है अगर इस तरह कोड़ी डौट्स वगैरा है तो इसके अधर से आपनी काल दें ठीक है उसके बाद आस जाता है जी इसको हम थोड़ा काल लेंगे marketing को उसके बाद आजाती सीरीज सीरीज के अंदर आपने कुछ भी नहीं करना टाच नहीं देना उसके बाद आजिता है addition number भी optional है इसको भी छोड़ देना है उसके बाद आपका author name author name जो आपने find किया होगा जो हम next lecture के अंदर करेंगे author name को find कैसे find करते हैं तो हम क्या करेंगे कि उस author name को इदर journal आकर paste कर देंगे जैसे यह मेरा author name है ठीक है इस book का तो हम क्या करेंगे इसको copy कर लेंगे copy करने के बाद हम simply इसको paste कर देंगे इसका जो last name है इदर रहने दिए और जो हमारा last है ना वो इदर बलकिका लेंगे last के अंदर और जो हमारा first है ना उसको हमने इदर first के अंदर रखना है last and first ठीक है उसके बाद आ जाता है आपके contributor contributor क्या होता है कि कोई भी person आपके साथ काम कार रहा होता है दूसरी जगह पर यानि एक आप बुक बना रहे हैं दो लोग मिल का ठीक है यानि दो आथर एक बुक बनाते हैं तो वो क्या करते हैं कि वो दूसरा आथर अगर अपना name add करवाना चाहता है तो वो इदर करवा सकता ह उसका भी option यह तक दिया गया है तो आप उसका भी first name और second name इदर जो आना launch कर सकते हैं उसके बाद आ जाती है आपके description ठीक है description क्या होता है यह होता है तारूफ यह नहीं किसे चीज का तारूफ करना जिसे introduction भी आप कहते हैं किसे चीज के मतलग कुछ जो आना मालूमात देन जाने आपकी book है आपने क्या बनाई book जो है आपने बनाई development hacking के उपर book बनाई तो उसके अंदर क्या क्या feature है वो आप बता सकते हैं थोड़ा सा shortly जो है एक class के अंदर ठीक है एक introduction के अंदर आपने वो थोड़ा सा link लेना है ताके अगले वाले person को पता चले जो वाय करने आ है कि इसके अंदर मुझे क्या क्या मेन ली चीज़ें मिलने वाली है तो जैसे यहां पर हमारे पास आज़े description यह देखें यह description है ठीक है तो इसको हम इदर से copy का लेते इसके अंदर लिखा हुआ क्या है देख लें उसी book कर लेडिल जो है ना लिखा हुआ है थी देख लें टॉपिक्स आफ़ा पेपर आफ़ा ड्वैल्पमेंट है किंग टिकनालोजी आफ़ा मतलब के कंसेंट टूर टेस्टिंग आफ़ डिफिरेंट सुस्यूशन क्या है कि यह उसी के रिलेटिड उस बुक के लिखा हुआ है इदर से हम इसको copy करेंगे simply हम इदर लाकर इसको paste कर तो नेक्स्ट है होता है जी publishing rights के आपके जो publishing rights हैं वो क्या है तो हम on copyright क्योंकि हमारे जात्ती बुक है अगर आसके आप जी जी इसका क्या मतलब यह publishing rights होते हैं वो मतलब कि अगर आपने अपनी बुक जात्ती बनाई होती है आपने किसी की बुक नहीं लिए होती ना अपने website से बुक लिए होती है इंटरनेट से तो फिर आपने यहां पर जो है ना उपर वाले पर क्लिक करना होता है on copyright यानि यह बुक्स मेरी अपनी जा करती है अगर आपने करें से इंटरनेट से बुक से ली होती है है तो प्रयूपर आप्र यह एड़ एड वास थो ऀधर आपने no card देना है और audience को आपने target नहीं करना ठीक है? इसके अनदर audience को target हर गीज नहीं करना क्योंकि low and no content की book होगी ना आपके उसके अदर आपने जो age target की होती है बुक के अंदर वो आप इदर जोनल select कार सकते हैं जैसे kids book for just kind book kids for age 48 का लें या फिर eight to twelve कर ले तो वो आपने इदर जो हैना four to eight है तो फोर इदर सलेकर डाले, minimum और maximum eight कर ले तो फिर क्या होगा कि चार साल से आठ साल के दरम्यान में जो बच्चों की जिनकी age हैना उन लोगों को आपकी books जो हैना दिखाई दी जाएगी बाकी लोग जितने भी हैं eight से उपर या four से नीचे किसी को भी आपकी book वहां पर शो नहीं होगी तो इसलिए मैं तो यह भी recommend नहीं करता कि आप जो हैना उस जो आपकी low and no content की book होती है उसके अंदर भी audience को आप target ना किया करें ठीक है इसको select के उपर रहने दिया करें इसमें आपको बहुत ज्यादा जो आपको बताई हुए हैं ठीक है यह 11-12 जो आना मार्कीर्स है एमाज़्ून की जिनके अंदर आपकी book- जो आना सेल होती है next आज आती है आपकी categories categories क्या होता है कि book को आपने किस topic के उपर बनाया है वो बेसिकली जो हैना categories उनको कहती है ठीक है तो क्या होता है कि वह जो भूक है किई था आड करवाने हो जैसे हमारी पूक हभी हम जो लांज करए हैं यह सबसे पहले सारे चीज़ Medical Books Hacking के उपर मेरे ख्याल में जो है ना Fitness है इसके अलावा जो आधिकेशन Technology है और इसके अलावा एजुकेशन हेकिंग के अबाउड जो आधिकेशन के आपको नहीं मिटे की Computers and Technology के अंदर आप इसको जो है ना एड करवा सकते हैं इसके अलावा और देख लेते हैं जी तो क्या करेंगा कि इस हूद को कुए ना मम कंप्यूटर्स कि अंदर कम्प्यूटर्स एंड टिकनालोजी के अंदर क्लिक करेंगे उसके बाद हम इसको देख कि यहां अगर कोई अधर काटnajरी दमें मिल रही है accurate तो ठीक है नहीं मिल रही तो हम journal के उपर click करके इसको क्या करेंगे computers and technology के अंदर add करवा देंगे simple है उसके बाद कोई और आपी categories होती है तो आपको मिल भी जाती है यह नहीं के मिलती है यह देखें यह वैसे आती ही सी के अंदर computer and technology के जरीए जो है ना हम सारी एकिंग हो जो है ना चाहिए वो ethical एकिंग हो या फिर कोई और दूसरी योटिक है तो वह हम इसे के जरीए computer and technology के जरीए ही करते हैं उसके बाद क्या होता कि आपके seven keywords आ जाते हैं तो इदर आपने seven keywords को add करना जो आपने find करके आपने पास रखे होंगे तो हम क्या करते हैं जी आम इदर से अपने seven keywords भी copy काल लेते हैं जैसे यह first हमारा keywords है ठीक है इसको हम इदर से copy काल लेंगे पेस्ट कर देते हैं इदर हम क्या करेंगे दूसरा copy काल लेंगे कि इसी तरीकर से आपने आपने इतने keywords है उनको copy करते जाना है और एड काल लेंगे जैना आपने एड काल लेंगे इस तरीकर से आपने आपने keywords को एड करवाते जाना जो आपने find कि यह होंगे सेवन आपने complete करने है और different keywords होने चाहिए यह नहीं कि मैचिंग keywords यूज करने है जैसे यह मैचिंग keywords जो है न एक keywords को तीन दफा जो है पेस्ट कर दिया इस तरीकर से इस तरीकर से different ठीक है और ranking keywords यूज करने है तो next आ जाता है मारा pre-order तो इसके अंदर कोई pre-order तो भी इसके लिए भी नहीं है तो हम क्या करेंगे इसको save and continue के उपर click कर देंगे तो जैसे हम click करेंगे यह save हो जाएगी ठीक है इस तरह से done हो जाएगी next हमारे पास आ जाएगा जी एक page kindle e-books content का इसके अंदर हमने क्या करना है जी manuscript को upload करना जो हमारी book हमने ready की होगी उसको आमनी तरह launch करना है इस तरह हम क्या करेंगे यह हमारे पास और book पड़ी है तो इस book को हम English language के अंदर publish कर देंगे तो यह हमारी book upload होना start होगी इसके बाद हम क्या करेंगे e-book cover जो हैना उसको launch करेंगे तो यह जी upload होगी अब हमने क्या करना है कि अपना e-book क cover जो हैना हमारे पास बना हुआ है तो हम नीचे यहां पर tick करेंगे उसके बाद हमने upload your cover file के उपर click करना है और अपनी book का जो English के अंदर cover है ना उसको edit करवाना यह हमारा English language का cover है तो इसको हम जो हैना इदर upload कर देंगे तो next option वो हम से पूछ रहा है कि AI generated content है आपका या नहीं है तो हम कहेंगे कि हमारा AI generated content नहीं है हमने जिस्ट अपनी जाती book खोद लीख ही है ठीक है अगर आप कहते हैं कि है तो फिर उसके अंदर कोई मसला मसाहिला सकता है क्योंकि उन्होंने यह जो new update दी है ना उसके अंदर उन्होंने बताया कि कोई भी AI की जो है आपने यूज नहीं करनी पिच्चर ना उसके अंदर कोई content वगारा आपने उससे write करवा कर लीखना है ठीक है तो इसलिए जो है ना यह AI basically है क्या चीज़ यह आर्टीकल आर्टीकल official intelligence यह एक टूल है जो मतलब कि आपको automatically जो है ना आपकी कोई भी theory आप लिकवाना चाहते हैं तो automatically यह आपको लीख कर देता है तो इसलिए जो है ना इसकी आप देखें लाखों लोग इसके उपर काम करते हैं और एक ही article को यह बाल बाल लीख करते सकत है different slogan को तो इसलिए आपने ऐसा नहीं करना कि इससे अपनी books लिकवानी है वो क्या होगा same to same अगर लिखेगा उसके अंदर pleasureism हो आ जाएगा फिर उसके अंदर issue बनेगा तो इसलिए आपने इसको use करेंगे भी तो कुछ secret इस तरह की चीज़े हैं जो हम इसके अंदर use करते है हैं तो क्या करेंगे लाउंच हैं पर वालटी इसकी होती है जानी quality हम चैक करते हैं कि हमारी बूक के अंदर क्या क्या जो है ना कोई issue बगारा तो नहीं है जैसे मैंने इसको क्लिक किया ना यह में लाउंच प्रिव्यू इसका देगा कैसी हमारी बूक में नजर आएगी तो के बाद अगर हम इतर करते हैं तो इस तरह इसके इस तरी केशा और आगर से बूप जो नश्ट आ रही हो गी यहान से इंट्रुबैक्शन इस तरह यह ऑर नजर आ है मारा का तो उसके बाद जो आना हम बैक्स चले जाएंगे और इसको आगे लास्ट टैप करते हैं जी आगे हमारे पास आ करता है जी किंडल एबुक आई पी एसन नमबर तुझे हमारे पास जो हैना आटोमेटिकली लगेगा तो हम इसको सेव एंड कंटिनियो क्यों पर क्लीक करते ही है तो जैसे हम क्लीक करेंगे फिर से हमारे पास एक जैना न्यू इंटरफेस ओपन होना है वो कह रहा है किंडल ए बुक की प्राइस लगानी होती है उसके बादा जैता है मारा केड़ीप स्लेक्ट इंडॉल्मेंट ठीक है क्या होता कि इसके उपर आपने टीक कर दी तो इसमें होगा क्या आप भी बुक के उपर जो लोग आएंगे वो अगर आपकी बुक को रव्यू करते हैं आपकी बु जब डिफिरेंट्स लेंग्वेज के अंदर लगी होती है तो उनकी अच्छी खासी इंकम आपको आ रही होती है तो नेक्स्ट को इसको भी आपने छोड़ देना है कि आगे आजाता है प्राइसिंग डिवैलिटीज एंड डिस्ट्रिबूशन तो इसके अंदर क्या करना है अगर आप अपनी बुक को रखते हैं थर्टी फाइव परसेंट के उपर तो आप मैं मसूल के जितने भी मार्केट्स हैं टोटली उनके अंदर आपकी बुक जो हैना सेल होगी ठीक है और फाइव मतलब कि यह तकरीपन जो हैना थर्टी फाइव परसेंट के अंदर यही है अगर आप इधर कार देते हैं सैमेंटी परसेंट तो यहां पर क्या होता है कि आपकी लिमिटेड जो हैना होती है मार्केट्स जिनके अंदर आपकी बुक सेल होती है तो इसलिए मैं आपको रिकमेंट करूंगा थर्टी फाइव के उपर ही रखें उसके बार यह बता रह सकते हैं क्योंकि इसमें जो आपको रुवैलिटी मिल रही होगी ना वो सैवंटी परसेंट होगी तकरीब आप ऐसा समय लें कि आपको एक डॉलर से दो डॉलर तक रुवैलिटी मिल सकती है उसके बाद इसके डिलेवरी कास्ट आ जा जाती है वह भी जो है ना क्योंकि यह होती है इसके डिलेवरी कास्ट होती है बेसकली तो इन्हें वैसे जो है लगा दिया उसके बाद आ जाता है जी टर्मस एंड कंडिशन तो टर्मस एंड कंडिशन ओके हैं जी वो कह रहा है कि कैन यू टेक आप टू सैवंटी टू आर्स योर टाइटल एंड अवैलिबल पर जाने कि आपकी जो यह बूक का सैवंटी और इसके बाद लाइव होती है उसके बाद जो है लोग इसको पर चैथ कार सकते हैं उसके बाद आपने कार देना है पब्लिश योर किंडल एबुक ठीक है तो आपकी बूक पब्लिश हो जाएगी सिंपली क्योंकि मैंने इसे पब का प्रोसेस होता है इसी है बिलकुल इतना कोई मुश्कल काम नहीं है उसके बाद दुबारा से हम बैक जाएंगे और पेपर बैक को बीम पब्लिश करेंगे पेपर बैक को पुब्लिश करने का सेम वही तरी का यह देखें वो हमारी एबूक जो है ना आ आगई है इदर ठी अगर आपने दुबारा से इदर से जाना रहे तो जासकते आप इसथा जाने और इदर से जाने करेंने के नंदर डी जाना कै और उप्ले के उसलिए ओप करेंगे तो अब देखेसी ऑफ़ या क्रेंगे आप पड़ेगा Tudo उसके डिस्क्रीप्शन उसका author name, उसके seven keywords, ठीक है, यह जितनी हमने टेर की, e-book के अंदर add की थी थी ना, वो दुबारा से हमें इदर add करना पड़ रही है, यह देख लिए, कोई भी मतलब के form fill नहीं है, हमने दुबारा से form fill करना है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, कि हमने इदर से स्टार्ट अप नहीं अब लेना, अब हम इसको स्टार्ट करेंगे back से, ठीक है, जानि जब हमारी e-book हो जाती है, पब्लिश तो उसके बाद हमने क्या करना, इदर start करना, create paperback की उपर, जैसे हम इसके उपर click करेंगे ना, तो हमारी सारी चितनी भी आमने लगाई होगी, आपनी details वगारा, बुक के अंदर add की होगी, automatically इदर add होगी, यह देखें, development, hacking, ठीक है, उसके बाद हमारा subtitle भी लगाए, उसके अमारा जो प्रोफेसर नेम है, वो भी लगाए, ठीक है, उसके बाद हमारा आ जाता है, कंट्रिब्यूटर और हमारी description पहले ही set है, यह देख लिए, उसके बाद हमारा हर चीज़ मतलब के पहले fill है, आपने इदर कुछ भी नहीं करना है, इदर वो लिका हुआ है, डाजनाड जूर क्लासिफाई एंड दोस टाइपस चूज आलाफा अपलाई, तो इदर अगर आपकी low and no content की बूक होती है ना, तो आप इदर की उपर click कर देते हैं, लेकिन अभी हमने इसके उपर click नहीं करन हैं, ठीक है, इसके अंदर नहीं तो अभी इसको भी रहने दे, उसके बाद हमारे पास इदर आ जाती है, कैटागरीज, कैटागरीज इदर आपने select करनी है, अजरस्ट, कैटागरीज आम आ जाते हैं, जी इदर, engineering and techniques, लेकिन हमने जो पहले add की है ना, वही same हम इदर add जर्नल के उबर क्लिक करके इसको save करवा देंगी, उसके बाद हमारे seven keywords भी लगे हैं, इनकी भी हमें जरूरत नहीं है लगाने की, क्योंकि सारी information हमरी पहले feel है, बार बार feel करने के बजाए हम एक दफ़ए feel करके यह तर सही जो आना, start-up लेकर अपनी book को publish करवा सकते हैं, त ठीक है, तो वो बार कोड किस तरह का नजर आता है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, तो हम क्या करेंगे, assign me a free kdp isbn number के उपर click करेंगे, तो यहां पर इसको okay कार देंगे, तो यह हमारा automatically इदर है, लग जाएगा, यह देखें, यह आपका isbn number है, यह वाला जो उन्होंने आपको freely दे दी जाए, ठीक है, उसके बाद अगर हम नीचे आता है publishing dates है, publishing dates यह optional होती है, अगर आप अपनी बुक की publishing date लगाना चाहते हैं, तो लगा लें, नहीं लगाना चाहते हैं, तो ना लगाएं, यह भी मैं आपको recommend नहीं करूंगा क्या आप लगाएं, ठीक है, तो आप ना लगाएं, तो best है, अगर लगा भी लें, तो यह इतना बड़ा issue नहीं है, क्योंकि issue होते ही नहीं है, उसके बाद printing option आजाते हैं, आपके पास कि आपकी बुक जो है ना, वो किस type के अंदर है, यानि उसके page किस type के अंदर है, उसका जो color है, वो किस type का है, तो आप पेज हैं, उसका font है, वो सारी चीज़ें ही जरा आपको select काना सकते हैं, जैसे black and white interior with cream paper है, ठीक है, उसी तरीका से नीचे आ रहा है, black and white interior with the white paper, तो हमारा क्योंकि जो interior होता है, वो मतलब कि क्या होता है, वो white ही होता है, ठीक है, और उसके उपर जो हम लिखते हैं, वो black होता हैं, तो इसलिए हम इसको इसके उपर ही रहने देंगे, इसको change नहीं करेंगे, उसके बाद हमारा आज आता है, trim size, अब trim size गया है, हमारी books है, e-book, यानि हमारा जो books चाले रही है, यह हाई content की book, जिसके अंदर हमारी e-books है, paperback है, और hard cover है, और यह हमारी कौन सी books होती है, मत आप देखें, यहां पर मैं जैसे click करता हूँ ना, यह उपर देखें, most popular trended trim size, ठीक है, अब high content की जो आपकी book होगी ना, उसके अंदर paperback आता है, hard cover आता है, ठीक है, e-book आती है, तो उसके अंदर क्या होगा, यह वाले size आप चूज़ करेंगे, 5.8 inch ठीक है, या फिर इसके ना, इन चीज़ ठीक है, तो आप इन के ऊपर जो है ना, अपनी बनाते हैं, high content की book, और जो आपकी low and no content की book होगी ना, वो in size की उपर बनेगी, ठीक है, यह नीचे जो है ना, आपको eight size नजर आ रहे हैं, इन के उपर आपकी low and no content की book बनेगी, तो इस तरीके से यह नीचे भ है, वो आपने यहां पर select करना है, अपना size, dream size, तो आपने अपनी book का dream size लाजमी चेक करना है, कि मेरी book जो मैंने बनाई है, वो किस size के उपर है, जैसे हमारी book है, ठीक है, इधर मैं अपनी book को open करता हूँ, यह हमारी book है, इसको हम open करकर देख लेंगे, simply हम अपनी book को open करेंगे, और जैसे यह मेरे पास book को open होगी, ठीक है, जैसे इस तरह के देख लेंगे नजर आ रही है, इसकी look है, तो अब हम क्या करेंगे, कि इसकी हमने देखनी है, size के कौन सा size इसके अंदर लगाए, तो select के उपर click करके, इतर हम all के उपर click कर देंगे, औ page layout के अंदर, ठीक है, यह उपर आप page layout जो है, नजर आ रहा होगा, page layout के अंदर जाएंगे, और इदर लिखा, text, duration, margin, size, columns, तो हम आएंगे size के अंदर, size के अंदर आने के बाद हमने full नीचे जाना, यहां पर लिखा more paper size, इसके उपर हम click करेंगे, जैसे हम click करेंगे, तो यह यहां पर हमें जो है ना, वो paper size बता देगा, जैसे यह देखें जी width लगी है, five and height लगी है, eight, जैनी five by eight का इस book को size लगा हुआ है, तो आप हमने क्या करना कि यह देख लिए, यहां पर आपने जा बुक यह हाई content के करनी होते हैं, यह फार्मेटिंग करनी होते हैं, उसके अ five by eight के उपर click कर देंगे, और बास, और कोई काम आपने नहीं करना, अगर कोई आपने custom size लगाया, जो in size के अंदर all, जो जितने size आपको show हो रहे हैं, इनके अंदर वो size नहीं है, जो आपने custom लगाया, तो फिर आप इदर कार सकते हैं, इदर width, इदर height, जो हैना, वो select करके, अपना इदर inches select करें, और इदर select करके, अपना वो भी size है, आप इदर लगा सकते हैं, अगर कोई आपका अपना जाती, जो हैना size है, उसके बाद आजाते है, bleed setting, तो यह हमारी books जो हैना no bleed होती है, तो इसके उपर आपने click रहने देना, उसके बाद आजाते है paperback finish, ठीक है, cover finish, तो इसको हम mad के उपर ही रखेंगे, उसके बाद menu script पा रही है, इसको हम क्या करेंगे, आप लोड करवा देंगे इदर अपना paperback menu script, यानि आपकी जो book है, वह आपने इदर, इसके उपर click करना है, वही English वाली book, same हम इदर publish करवा देंगे, तो यह upload हो जागे, उसके बाद मारा आजएता है launch cover, ठीक है, कि आपने जो अपना cover launch करना है, वह आप कैसे खार सकते हैं, तो वह भी आम इतर नीचे से जो है, अगर आपके पास अपना cover पड़ा है, आपने कैनवा के उपर बनाया है, तो फिर आप इतर से जो है ना, इसके उपर click करेंगे, upload cover, you're already have printed ready PDF only, ठीक है, कि जस्ट यहां पर जो support करेगा ना, वो PDF format के अंदर ही आपका cover sport होगा, और JP, JP, NG, format वगारा के अंदर ये support नहीं करेगा, तो अगर आपके पास cover है नहीं पड़ा हुआ, आप चाहते हैं, कि आप इधर से cover बनाए, तो launch cover creator के उपर आप click करके, इधर से भी अपना cover create कर सकते हैं, लेकिन हम क्या करेंगे, या मेरे पास जो हैना, जो cover बढ़ा है, वो paperback का तो नहीं है, लेकिन just e-book का cover मेरे पास बढ़ा है, तो मैं e-book के cover कोई जो हैना, paperback का cover है, बनाने कोशिश करता हूँ, यहां पर हम करेंगे, upload, और उसके बाद हम क्या करेंगे, चलें paperback का cover होते हैं, तो वो भी मैं आपको दिखा देंगे, इस तरह के paperback का cover होते हैं, चलें पहले यह launch कार लेते हैं, जहां पर जैसे हमारे ना, उपर लिखा हो आए जी, how to use cover creator, तो आपने, आपने इदर कुछ भी नहीं करना, कुछ भी select नहीं करना, आपने यहां पर continue की उप क्लिक कर दें, उसके बाद आपके पास यह three option आ जाते हैं, जी, from your gallery, from my computer, skype and setup, तो आपने क्या करना है, आपने इदर जो ना, from my computer के उपर क्लिक कर देना, अब आपके पास e-book का cover पढ़ा हुआ है, जो आपने e-book के उपर cover